योग की दुनिया में आपका स्वागत है। ज्यान के इस अनोखे संसार में आपका स्वागत है। जैसा प्रासंगिक और लाबकारी है हजारों वर्ष पूर्था वैसा ही आज भी है। आपका स्वागत है आपका स्वागत है। आपका स्वागत है आपका स्वागत है आपका स्वागत है। देवा भागं यथा पूर्वे संजानाना उपासते। संजानाना उपासते। संजानाना उपासते। योग की दुनिया में आपका स्वागत है। आईए अब हम योग साधना का अभ्यास चालनक्रियाओं यानि शितिलता अभ्यासों से करते हैं, जो शरीर में सुक्ष ब्रूप से रक्संचार को बढ़ाते हैं। गर्दन का व्यायाम गर्दन को आगे और पीछे जुकाना। सचेत मुद्रा में खड़े हों। पैरों को आराम दायक स्थिति में फैलाएं तता हातों को कमर पर रखें। सांस छोड़ें तता सेर को धीरे-धीरे आगे की और जुकाएं। और थोड़ी को छाती से स्पर्ष कराने का प्रयास करें। सांस भीतर लें तता सेर को उतना पीछे ले जाएं जितना आराम से जा सके। और सांस भीतर लिये हुए सेर को वापस आगे लाएं। गर्दन को बाहिनी तता दाहिनी ओर जुकाना। सांस छोड़ें तता सेर को धीरे-धीरे दाहिनी तरफ जुकाएं। कान को कंदे के उतना अधिक निकट ले जाएं जितना संभव हो। सांस भीतर लें तथा सिर को सामाने स्थिती में लाएं। सांस छोड़ें तथा सिर को बाही तरफ जुकाएं। सांस भीतर लें तथा सिर को वापस सामाने स्थिती में लाएं। सास भीतर लें तथा सिर को वापस सामान निस्थिती में लाएं। सास छोड़ें तथा सिर को बाहीं तरफ घुमाएं। सास भीतर लें तथा सिर को वापस सामान निस्थिती में लाएं। गर्दन को घुमाना सिर को आगे की ओर जुकाकर थोड़ी को चाती से स्पर्ष कराने का प्रयास करें सांस भीतर लें तथा सिर को घड़ी की सुईयों की दिशा में घुमाएं सिर नीचे की ओर जाते समय सांस छोड़ें सिर को घड़ी की सुईयों की विप्रीत दिशा में घुमाएं गर्दन के चारों और खिचाव, गर्दन के जोडों और मास पेशियों के शिथिलन तथा गर्दन के तनाव के दूर होने की अनुभूती करें। गर्दन में दर्द और स्पॉंडिलाइटिस की शिकायत वाले लोगों को यह व्यायाम आराम से करना चाहिए। सकंद संचालन दोनों पैर परस पर मिले हुए हों। पैर से सिर तक के हिस्से को सीधा रखें। बुजाओं को बगल में रखें। श्वास खींचते हुए बगल से दोनों बुजाओं को अपने सिर से उपर उठाएं। हथेलिया उर्ध्वदिशा में हों। श्वास छोड़ते हुए दोनों बुजाओं को बगल में वापस ले आएं। जब हाथों को सिर से उपर उठाएं तो ध्यान रखें कि वे सिर को स्पर्ष ना करें। इसी तरह जब हाथों को नीचे लेकर आएं तो इस बात का ध्यान रखें कि जांगों को वे स्पर्ष ना करें। उंगलियों को मिलाते हुए दोनों हथेलियों को फूरी तरह खोलें। सकंध चक्र सीधा खड़े हो जाएं। बाई हाथ की उंगलियों को बाई कंधे पर रखें और उसी तरह दाई हाथ की उंगलियों को दाई कंधे पर। दोनों कोहनियों को पूरी तरह चक्राकार घुमाएं आगे की ओर कोहनियों को घुमाते हुए वक्ष थल के सामने स्पर्श कराने की कोशिश करें और जब कोहनियों को घुमाएं तो उन्हें कानों के समीब ले जाने की कोशिश करें इसी तरह विप्रीत दिशा में बुजाओं को खीचते हुए घुमाएं और कोशिश करें कि इस दौरान बुजाई शरीर को स्पर्श करें इस क्रिया को बाई सिदाएं अर्थात घड़ी की सुई की विप्रीत दिशा में पाच बार दोहराएं इस क्रिया के अभ्यास से हड़ियां, मासपेशियां और सकंद शेत्र की तंत्रिकाएं स्वस्त रहती हैं. यह अभ्यास गर्दन की रीड की हड़ी की अपकर्शक अर्थात सर्वाइकल स्पॉंडिलाइटिस बिमारी को दूर करने में सहायक है. धड को घुमाना पाओं को परस पर दो फुट की दूरी पर रखें. दोनों हाथों को छाती की उचाई तक इस प्रकार उठाएं कि दोनों हथेलियां एक दूसरे के सामने हूँ. सास छोडें, शरीर को दाहिनी तरफ इतना घुमाएं कि बाहिनी हथेली दाहिने कंधे को सपर्श कर ले. सास भीतर लेते हुए वापस लोटें. पुनह दोहराएं. सास लेते हुए धीरे धीरे करें. मेरु दंध या डिस्क संबंधी समस्या होने पर तथा मासिक धर्म के द्वरान यह व्यायाम ना करें खड़ी मुद्रा में विश्राम करें घुटनों को चलाना सास भीतर लें अपनी भुजाओं को कंदों तक उठाएं सास छोड़ें, घुटने मोड़ें तथा अपने शरीर को शून्य की मुद्रा में नीचे लाएं सास भीतर लें और शरीर को सिधा करें, दो बार और दोर आएं इस व्यायाम से घुटने तथा कूले के जोड मजबूत होते हैं अत्यदिक आर्थराइटिस की समस्या होने पर इस व्यायाम को छोड़ दें हाथों को नीचे लाते समय सास छोड़ें आईए अब योगासना की तरफ बढ़ें ताडासन ताड का अर्थ है ताड का पेड पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखें उंगलियों को आपस में जक्रें तथा कलाईयों को बाहर की तरफ मोडें सास भीतर लें तथा बुजाओं को उपर उठाते हुए कंधों की सीध में ले जाएं एडियों को भूमी से उपर उठाएं और अंगूठों पर संतुलित हों इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहें ये आसन शरीर में मजबूती लाता है रीर से जूड़ी तांत्रिकाओं के संकुलन को ठीक करने में साहेता देता है और गलत मुद्राओं को ठीक करता है सास छोड़ें एडियों को नीचे लाएं उंगलियों की जकडन को खोलें हाथों को धड़ के सामांतर नीचे लाएं और खड़े होने की मुद्रा में वापस आएं व्रिक्षासन व्रिक्ष का अर्थ है पेड दोनों पैरों में दो इंच की दूरी बनाकर खड़े हो जाएं आखों के सामने किसी बिंदू पर ध्यान की इंद्रित करें श्वास को शरीर के बाहर छोड़ते हुए दाए पैर को मोड़ कर उसके पंजे को बाए पैर की अंदरूनी जांग पर रखें अभ्यास करते समय ध्यान रखें कि एड़ी मूलाधार अर्थात पेरेनियम शेत्र से मिली होनी चाहिए गहरी श्वास लेते हुए दोनों हाथों को उपर की ओर ले जाएं और हथेलियों को परस पर मिलाएं इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहें इस दोरान सामाने रूप से श्वास प्रश्वास करें यह आसन तंत्री का तंत्री की सनाईयों को बहतर और शरीर को संतुलत बनाता है आर्थराइटिस रोग से ग्रसित होने पर इस आसन का अभ्यास ना करें श्वास छोड़ते हुए हाथों एवं दाई पैर को मूल अवस्था में वापस लेकर आएं इस आसन का अभ्यास बाई पैर से भी करें बाई पैर को मोड़ कर उसके पंजे को दाई पैर की अंदरूनी जांग पर रखें श्वास खींचते हुए दोनों हाथों को उपर की ओर ले जाएं और हथेलियों को परस पर मिलाएं पाधहस्तासना पाध का अर्थ है पैर और हस्त का अर्थ है हात दीरे दीरे सांस भीतर लें और हाथों को उपर उठाएं शरीर को कमर से उपर की ओर खींचें सांस छोड़ें तथा आगे की तरफ तब तक जुके जब तक पूरी हथेली धर्ती को स्पर्ष करने लगे इस अंतिम स्थिती को 10 से 30 सेकिंड तक बनाई रखें जिन लोगों को पीट की अकड़ं की समस्या हो उन्हें अपनी शमता के अनुरूप ही जुकना चाहिए अब सांस भीतर लें दीरे दीरे सीधी स्थिती में आएं और भुजाओं को सिर के उपर ले जाकर खींचें सांस छोड़े और धीरे धीरे प्रक्रियाओं को विपरीत करम में करते हुए प्रारम भिक्सिती में आएं विश्राम करें अर्ध चक्रासन दोनों हाथों के से कमर पर सहारा दें सांस छोड़ें सिर को पीछे जुकाएं गर्धन की मासपेशियों को खीचें तथा रीड के निचले हिस्से से पीछे की और जुकें सामान्य सांस लेते हुए विश्राम करें इस थिती में दस से तीस सेकिंड तक रहें अर्ध चक्रासन रीड को लचीला बनाता है तथा मेरू तांत्रिकाओं को मजबूती प्रदान करता है ये सांस लेने की शमता को बहतर बनाता है सांस भीतर लें, धीरे-धीरे वापस आएं तथा विश्राम करें उच्च रक्त चाप के रोगियों को साफधानी से जुकना चाहिए त्रिकोणासन त्रिकोण का अर्थ है त्रिभुज पैरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हों हाथों को धीरे-धीरे किनारे से तप तक उठाएं जब तक वे शेतिज ना हो जाएं सास छोड़ें, दीरे-दीरे दाहीनी तरफ जुकें और दाहीने हाथ को दाहीने पैर के ठीक पीछे रखें बाएं हाथ को दाहीने हाथ ही सीध में खड़ा करें सामाने श्वास के साथ इस थिती में 10 से 30 सेकिन तक रहें ये समतल पैर से बचाता है, पिंडलियों, जांगों तता कमर की मास पेशियों को मजबूती प्रदान करता है और मेरू दंड को लचीरा बनाता है सास अंदर लेने के साथ ही धीरे-धीरे वापस आएं बाई तरफ के लिए फिर धोराएं स्लिप डिस्क, साइटिका और उदर शल्य चेकित्सा के उपरांद यह आसन ना करें अपनी शारीरिक सीमाओं से आगे न जाएं भद्रासन आईए अब बैठने वाली मुद्राओं के लिए तयार हूँ भद्र का अर्थ है ड्रिड पाओं को सामने की तरफ फैला कर सीधे बैठें हाथों को कूलों के पास रखें यह दंडासन है अब अपने पैरों के तल्वों को एक साथ रखें सांस छोड़ें और अपने हाथों को अपने पैरों के अंगूठों पर कसें अपनी एडियों को जितना संभवो उतना मूलाधार के पास लाएं यह अंतिम सिती है इस थिती में कुछ देर तक रहें बदरासन छरीर को ड्रिड रखता है और मस्तिश को स्थिर करता है अब अपने पैरों को खीचें और विश्राम की अवस्था में आएं अक्यूट आर्थराइटिस अथ्वा साइटिका होने पर यह अभ्यास ना करें वज्रासन सर्व प्रथम दंडासन में बैठ जाएं पैरों को मोरते हुए एडियों पर बैठ जाएं जांगों को सटा कर रखें एवं अंगूठे एक दूसरे से सटे हुए हों हाथों को घुटनों पर रखें सिर से पाउं तक शरीर को सीधा रखें इस आसन को वज्रासन कहते हैं अर्ध उष्ट्रासन सर्व प्रथम वज्रासन में बैठ जाएं घुटनों के बल खड़े हो जाएं हाथों को कमर पर इस प्रकार रखें कि अंगुलियां जमीन की ओर हों कोहनियों एवं कंधों को समान आंतर रखें अब सिर को पीछे की तरफ जुकाते हुए ग्रीवा की मासपेशियों को खीचें श्वास को अंदर खीचते हुए दर को जितना संभव हो सके उतना जुकाएं श्वास बाहर छोड़ते हुए इस थिती में शिथिल हो जाएं सामान्य रूप से श्वास प्रश्वास करते हुए इस थिती में दस से तीस सेकिंड तक रुकें इस योगा भ्यास से पीठ और गर्दन की मास्पेशियां मजबूत होती हैं कब्स एवं पीठ दर्थ से मुक्ती मिलती है श्वास खीचते हुए वापस वजरासन में बैठ जाएं शिथिल हो जाएं उष्टरासन वजरासन में बैठ जाएं घुटनों को जमीन पर टिकाते हुए अपने दोनों पैरों की जांग और पंजों को आपस में मिला लीजिए घुटनों और पंजों के बीच कुछ इंचों की दूरी रखते हुए घुटनों के बल खड़े हो जाएं श्वास खीचते हुए धीरे से पीछे की ओर जुकें। धीरे धीरे दहीने हाथ से दहीनी एडी और बाई हाथ से बाई एडी को पकड़ने का प्रयास करें। इस बात का ध्यान रखें कि पीछे जुकते समय गर्दन को जटका ना लगे। उष्ट रासन ध्रिष्टी कोण में अत्यंतलाब दायक है। यह पीट एवं गर्दन के दर्द से आराम दिलाता है। यह उदर एवं नितंब की वसा को कम करने में सहायक है। उच्छ रक्त चाप, हृदे रोगी वे हरनिया के मरीजों को यह आसन नहीं करना चाहिए। श्वा शशांकासन शशांक का अर्थ है शशक या खरगोश। दोनों गुटनों को दूर फैलाएं जबकि अंगुठों को परस पर स्पर्श करने दें। हतेलियों को गुटनों के बीच रखें। सांस छोड़ें और उन्हें धीरे धीरे पूरी लंबाई में खीचें। आगे जु और मुद्रा को बनाई रखें। यह तनाव और गुस्से को कम करने में सहायक है। सांस भीतर खीचें और उठें। सांस छोड़ें और वज्रासन में वापस आएं। अपने पैरों को वापस विश्रामासन में लाएं। औस्चियो आथराइटिस के रोगियों को यह सावधानी के साथ करना चाहिए। उत्तान मंडुकासन इस आशन में शरीर की स्थिती उर्द्वमुखी मेंड़क जैसी हो जाती है। वज्रासन में बैट जाएं। अंगुठों को सटाते हुए दोनों घुटनों को अधिक से अधिक फैलाएं। श्वास खीशते हुए अपने हाथों को ऊपर उठाएं। सिर के पीछे से दोनों हाथों को मोडे और हथेलियों को विप्रीत कंधों पर रखें। अपनी पीठ और गर्दन को सीधा रखें और थोड़ी देर इसी स्थिती में बने रहें। यह आसन पीठ दर्द और गरीवा दर्द की तकलीफ से छुटकारा दिलाने में सहायक है। यह आसन शरीर के मध्यपट के लिए लाबदायक है। यह फेफडे की कारेशमता में वृद्धी करता है। घुटनों वे जोडों के दर्द से पीडित व्यक्तियों को इस आसन से परहेज करना चाहिए। वापसी में श्वास खींशते हुए दोनों हाथों को धीरे-धीरे सीधा करें और वापस ले आए। अपने घुटनों को मिलाकर पूर्ववत स्थिती में ले आए। वक्रासन वक्र का अर्थ है तेढ़ा या मुड़ा हुआ। दहीनी टांग को मोडे और दहीने पैर को बाई घुटने के साथ रखें। बाई भुजा को दहीने घुटने पर लपेटे और हतेली को दहीने पैर के पास रखें। सांस छोड़ें, शरीर तथा गर्दन को दहीनी तरफ मोड़ें। इस मुद्रा में आराम से रहें। अपना सर पीछे घुमाएं। सांस छोड़ते हुए अपने हाथ बाहर निकालें। पैरों को सीधा फैलाएं। अब वापस आएं। और विश्राम आसन में विश्राम करें। यह आसन मेरुदंड के लचीले पन को बढ़ाता है। यह कब्स तथा अपच दूर करने और मदुमे के प्रबंधन में सहायक है। इसे दूसरी तरफ के लिए दोहराएं। अपना सिर पीछे घुमाएं, सास छोड़ते हुए अपने हाथ बाहर निकालें। पैरों को सीधा फैलाएं। अब वापस आएं और विश्राम आसन में विश्राम करें। मकर आसन मकर का अर्थ है मगरमच। पेट के बल इस प्रकार लिट जाएं कि टांगे एक दूसरे से दूर हों तथा पैर बाहर की ओर हों। दोनों वाहें मोड लें तथा दाहीने हाथ को बाई हाथ पर रखें। अपने सिर को हाथों पर रख लें। आराम करें। यह मकर आसन है। यह आसन सभी अधोमुकी मुद्राओं में विश्राम के लिए किया जाता है। यह पीट के निचले हिसे को आराम पहुँचाता है। बुजंग आसन। अब अधोमुकी मुद्राओं के लिए तयार हों। बुजंग का अर्थ है सर्प या कोब्रा। पेट के बल लेट जाएं। सिर को हाथों पर रखें और शरीर को आराम से रहने दें। अब टांगों को आपस में जोड़े और बाहूं को खीचे। माथे को भूमी पर रखें। अब अपनी हठेलियों को छाती के पास रखें और कोहनियों को उठाएं। सांस भीतर लें और थोड़ी तथा नाभी के हिस्से तक छाती को उपर उठाएं यह बुजंग आसन है यह आसन तनाव के प्रबंधन के लिए सर्वोत्तम है यह पीट दर्द तथा श्वास संबंधी समस्याओं से निबटने में सहायक है सांस छोड़ें अपने माथे को भूमी पर रहने दे तथा बाहों को खींचे अपनी टांगे फैलाएं हथेलियां उची करें तथा अपने सर को हथेलियों पर रखें और आराम करें शलबासन शलब का अर्थ है पतंगा या टिड़ा पेट के बल लेट जाएं टांगे आपस में जोड़ लें थोड़ी को भूमी पर रखें दोनों हाथ शरीर के किनारे ऐसे रखें कि हथेलिया उपर की ओर हों सांस भीतर लें अपनी टांगों को भूमी से उतना उपर उठाएं जितना आप बिना घुटनों को मोड़े हुए उठा सकें बाहों और टांगों को इस तरह फेलाएं कि शरीर आसानी से भूमी से उपर उठ जाएं इस थिती में आराम से रहें यह आसन साइटिका तथा पीट के निचले हिस्से के दर्ब में राहत देता है यह कूले की मासपेशियों को आकार देता है अब सांस छोड़ें तांगों को नीचे भूमी की ओर ले आएं अपनी बाहें निकालें और भूमी पर विश्राम करें रिदे रोगियों को यह मुद्रा नहीं करनी चाहिए सेतू बंधासन उर्द्व मुखी या पीट के बल लेट कर की जाने वाली मुद्राओं की ओर सेतू बंध का अर्थ है पुल बनाना तांगों को आपस में जोड़ें बाहों को शरीर के किनारे रखें सांस भीतर लें तथा धड़ को पुल बनाने के लिए उतना उँचा उठाएं जितना आप उठा सकते हैं आराम से रहें यही अंतिम मुद्रा है यह आसन अफसाद तथा व्यग्रता से मुक्ति देता है ये पीठ के निचले हिस्से की मास्पेशियों को मजबूत बनाता है अब सांस छोड़ें धीये धीरे मूल स्थिती में आएं और विश्राम करें पीठ के बल लेट जाएं कृपय ध्यान रखें गर्भावस्ता के बाद की तिमाहियों वाली महिलाएं इस आसन का प्रयोग ना करें उत्तान पाद आसन इस आसन में पीठ के बल लेट कर पैरों को उपर उठाया जाता है इसी कारण इस आसन का नामकरण उत्तान पाद आसन हुआ है जमीन पर आराम से पीठ के बल लेट जाएं पैरों की स्थिती सीधी हो और हाथों को बगल में रखें। श्वास लेते हुए घुटनों को बिना मोड़े धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को उपर उठाएं और 30 डिगरी का कोण बनाएं। सामाने रूप से श्वास प्रश्वास करते हुए इस अवस्था में कुछ देर बने रहें। श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को मीचे लाएं और जमीन पर रखें। यह आसन ना भी केंद्र अर्थात ना भी मनी चक्र में संतुलन स्थापित करता है। अर्ध हल आसन इस आसन में शरीर की स्थिती खेतों की जुताई करने वाले भारतिय हल की अर्ध आकृती जैसी हो जाती है। इसी कारण इसका नाम हल आसन पड़ा है। पीठ के बल लेट जाएं। दोनों हाथ जांगों के बगल में रखें और हतेलियां जमीन पर डिका दें। घुटनों को बिना मोडे अपने पैरों को धीरे धीरे उपर उठाएं। सर्व प्रतम अपने पैरों को 30 दिगरी तक उठाएं। ततपश्चात 60 दिगरी का कोण बनाएं। अब धीरे धीरे पैरों को 90 दिगरी के कोण की स्थिती में ले आएं। यह अर्ध हलासन की पून स्थिती है। इस अवस्था में शरीर की स्थिती नितम्ग से कंधे तक सीधी होनी चाहिए। धीरे धीरे अपने पैरों को वापस जमीन पर लाएं। ध्यान रहे वापसी की स्थिती में सिर्जमीन से उपर न उठे। यह आसन गहरे तनाव से ग्रस्थ व्यक्तियों के लिए अत्यांत लाबधायक है। परंतु उन्हें बड़ी साबधानी पूर्वक यह आसन करना चाहिए। पीट के निचले हिस्से के दर्थ से पीड़ित व्यक्तियों को दोनों पैरों के साथ इस आसन को नहीं करना चाहिए। दोनों घुटने मोडे तथा जांगों को छाती के पास लाएं। उंगलियों को आपस में जकर लें और घुटनों के नीचे पिंडलियों को अच्छी तरह पकड़ लें। सिर्थ तथा कंधे उठाएं और घुटनों को थोड़ी से चूने का प्रयास करें। यह पवन मुक्तासन है। यह कब्ज दूर करता है। उदर वायू से मुक्ति दिलाता है। और पीछे की मासपेशियों तथा मेरू तंत्रिकाओं को ठीट करता है। अपना सिर्थ पीछे लाएं। सांस छोड़ें। अपनी टांगों को सीधा फैलाएं। आराम करें। उदर की चोटों, हर्निया, साइटिका तथा गर्भावस्था में यह अभ्यास ना करें। शवासन शव का अर्थ है मिर्थ शरीर। यह आसन संपून विश्राम के लिए किया जाता है। अपनी भुजाओं और टांगों को फैलाकर आराम से पीट के बल लेट जाएं। हथेलिया उपर की ओर हो। आखें बंद कर लें। पूरे शरीर को जागरत भावसे विश्राम दें। प्राकरतिक श्वास से परचित हो। इसे लाइबद और धीमा होने दें। ताजगी पून और निश्चिंतता की अनुभूती होने तक इस अवस्था में रही। यह आसन सभी प्रकार के तनावों से मुक्ति देता है। और शरीर तता मस्तिश्क दोनों को विश्राम देता है। यह तनाव तता उसके परिणामों के प्रबंदन में बहुत सायक है। यह तनाव एंच दोनावों के प्रबंदन में खरीर तता मा झाता है। यह तनावी प्रह्ड़ूवती है। कपाल भाति यह मस्तिश के अग्रभाग के श्वसन किंद्रों को उतेजित करता है ध्यान की किसी भी मुद्रा में बैठ जाए आखे बंतरे और पूरे शरीर को विश्राम दे गहरी सांस भीतर ले, सीना फुलाए सांस को उदर की मास पेशियों के बलशाली संकुचन से बाहर निकाले शांत रूप से सांस भीतर लेना और सक्रिय रूप से बाहर निकालना जारी रखें झालना जाए फिर एक गहरी सांस ले, धीरे धीरे बाहर निकाले और विश्राम ले इस प्रक्रिया को तीस बार करें, यह कपालभाती का एक चक्र है प्रतियक चक्र के अंथ में गहरी सांस लेनी चाहिए अब दो चक्र और करें कपालभाती सामने की वायू निकाओं को स्वच्च करता है इससे कफ संबंदी समस्याओं के निदान में सहायता मिलती है यह ठंड, राइनाइटिस, साइनुसाइटिस, अस्थमा तथा श्वास संबंदी रोगों के उपचार में सहायक है त्रिप्या ध्यान रखें, हृदे संबंदी परिशानियों, उच्च रक्त चाप, चक्कराना, माईग्रेन, स्ट्रोक, हर्निया तथा ग्यास्ट्र कल्सर होने पर इसका अभ्यास ना करें प्राणायाम, नाड़ी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम त्रमशह, बाएं तथा दाएं नासिका छिद्रों से सांस लेना है ध्यान की मुद्रा में बैट जाएं, मेरु दंड सीधा रखें, सिर उचा तथा आखें बंध हूँ शरीर को कुछ गहरी सांसे लेकर आराम की स्थिती में लाएं बाएं हथेली को बाएं घुटने पर ग्यान मुद्रा में रखें, दाया हाथ ना साग्र मुद्रा में होना चाहिए दाई अंगूठे को दाहिने नासिका छिद्र पर रखें बाए नासिका छिद्र से श्वास अंदर लें फिर इसे बंद कर लें दाहिने नासिका छिद्र से श्वास बाहर निकालें अगली बार दाहिने नासिका छिद्र से सांस भीतर लें दाहिना नासिका चिद्र बंद करें और बाई नासिका चिद्र से श्वास पहर निकालें। यह नाडी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायम का एक चक्र है। पाच चक्र और पूरे करें। जो अनुलोम विलोम प्राणायम प्रारंप करने वाले नई लोग हैं, उनके लिए श्वास अंदर खीचने और बाहर करने का समय समान होना चाहिए। धीरे धीरे इनके समय का अनुपात बढ़ाकर एक अनुपात दो करना चाहिए। सांस धीमी, स्थिर तथा नियंत्रित होनी चाहिए। इस प्राणायाम का उद्देश्य उर्जा के सभी प्रमुक मारगों को शुद्ध करना है। ये पूरे शरीर को पोशित करता है। ये चित को शांत करता है और एकागरता बढ़ाने में सहायता देता है। ये प्राण शक्ती बढ़ाता है और तनाव तथा व्यगरता के स्तर को कम करता है। ये कव संबंधी दोशों का भी निवारन करता है। शीतली प्राणायाम शीत का अर्थ है ठंडा यह प्राणायाम साधक के चित को शांत करता है और मन की व्यागरता को दूर करता है शीतली प्राणायाम अपने नाम के अनुरूप, शरीर और मन को शांती प्रदान करता है पदमासन अथ्वा किसी भी आरामदायक आसन में बैठ जाएं अंजली मुद्रा अथ्वा ज्ञान मुद्रा की अवस्था में अपने हाथों को घुटनों पर रख लें जीब को किनारों से मोर कर ट्यूब की आकृती जैसा बना लें इस ट्यूब नुमा जीब से सास लेते हुए जितना हो सके वायू को फेफडों में भरें और मुह बंद कर लें और दोनों नासिकारंध्रों से धीरे धीरे श्वास छोड़ें शीतली प्रणायाम रक्त को शुद्ध करता है यह शरीर में शीतलता प्रदान करता है उच्च रक्त चाप वाले व्यक्तियों के लिए यह विशेश लाब प्रद है यह भूक और प्यास का शमन करता है कफ और पित के कारण होने वाली अपच्छ और अन्य व्यधियों को दूर करता है यह त्वचा और नेत्र के लिए लाब दायक है थंड, कफ अत्वा तुंडि का शोत अर्थात टॉंसिलाइटिस के मरीजों को यह प्राणायाम नहीं करना चाहिए ब्रामरी प्राणायाम ब्रामर भौरे को कहते हैं इस प्राणायाम में श्वास छोड़ने के समय जो ध्वनी निकलती है वो भौरे के भुन-भुन से मिलती जुलती लगती है दोनों नास्चिदरों से गहरी सांस भीतर ले नियंत्रिक तरीके से गहरी और स्थेर भौरें के भुन्बुन के जैसी ध्वनी के साथ श्वास बाहर छोड़ें यह भ्रामरी प्राणायाम का एक चक्र है दो बार और दोराएं यह अनिद्रा की अच्छी दवा है इसे तनाव संबंदी विकारों को दूर करने में बहुत कारगर पाया गया है अब भ्रामरी को शन मुखी मुद्रा में करें अपने कानों को अंगूटों से बंद कर लें अब तरजनी को अपनी आँख पर मध्यमापो नासा पुटों पर तथा अनामिका और कनिष्ठिका उंगलियों को अपने होटों पर रखें अपनी नाग खोले और दोनों छिद्रों से श्वास भीतर लें नियंत्रित गती से धीरे धीरे भौरे की भुनबुन सी आवाज करते हुए श्वास छोड़ें यह एकागरता और ध्यान के प्रारंब के लिए त्यारी करने का प्राणयाम है ध्यान आईए अब ध्यान के लिए त्यार हूँ ध्यान एक निरंतर चिन्तन की प्रक्रिया है ध्यान की किसी भी मुद्रा में बैठें अपने मेरू दंड को आराम दायक स्थिती में सीधा रखें ज्यान मुद्रा ग्रहन करें अपनी हतेलियों को जांगू पर उपर की तरफ को रखें बुजाएं और कंधे ढीले और आराम की स्थिती में होने चाहिएं अपनी आखें बंद कर लें और चेहरे को हलका सा उपर उठा कर बैठ जाएं आपको एकाग्र होने की आवश्यक्ता नहीं है वरन केवल अपनी दोनों भौहों के बीच हलका ध्यान दे और अपनी सासों के प्रती जाग रुखों ध्यान मस्तिश को शांत और आनंद में रखता है ये एकाग्रता, स्मृती विचारों की स्पष्टता तथा इच्छा शक्ती को बढ़ाता है ये पूरे शरीर और मस्तिश को सही तरह से आराम देकर उसे पुना चैतन्य कर देता है ये सकारात्मक भाव जगाने में सहायक है ध्यान हमें आत्मन भूती की दिशा में आगे बढ़ाता है ध्यान की स्थिती में बने रहे लग्यान की स्थिती में आत्ता है प्यान की स्थित्ता है भूती की स्थिती प्यान रहेता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जो को दो कर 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 कर दो कर दो कर दो मैं स्वयम को एक स्वस्थ शांति प्रिय आनंद पूण इम प्रेम पूण मानों बनाने का संकर्प लेता हूँ अपने प्रते कार्ये से मैं अपने चारों और सुक संबिद्ध इम शांति में स्नेह पूण वातावन बनाने का प्रियत्न करूँगा मैं अहम इम अज्यान के इंद्रित जीवन की स्थान पर योग मेर वे विवेग पूण जीवन जीते हुए विश्व बंधुत्व इम एकत्व के भाव के साथ पूरे विश्व को स्वयम में समाहित करने का पूण पुर्शार्थ करूँगा मैं वसुधेव कुटुम्बुकम इम सह अस्तित्व के सिध्धान्त के प्रती पूर्ण आस्था रखते हुए सब के प्रती कृतज्य भाव से आत्मत व्यवारव आचान करूँगा मैं यहां उपस्थित हर व्यक्ति से एकात्म होने का संकल्प लेता हूँ सर्वे भवन्त सुखिनह सर्वे संत निरामया सर्वे भद्रानि पश्यन्तू मा कश्चित दुख भाग भवे मा कश्चित दुख भाग भवे उम शान्ति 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 कर दुख भाग मा कश्चित हर व्यक्ति शान्ति शानित शान्ति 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 दुख कर दो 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 कर